नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Share Market में। मैं हूं आपका दोस्त नवी और बात करेंगे PMC FINCORP के बारे में। लगातार अपर सर्किट पे अपर सर्किट देखने के लिए मिल रहे हैं। आज भी पाँच परसेंट का अपर सर्किट था। पिछले पाँच दिन की बात करें तो ट्वेंटी वन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न है। वन मंथ में नाइनटीन परसेंट के नेगेटिव रिटर्न है। सिक्स मंथ में कंपनी ने आपको वन एटी परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। और अगर आप इनका मैक्स चार्ट देखें तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि दो हज़ार चौदह में ये स्टॉक एक सौ दो रुपये, एक सौ पाँच रुपये तक गया था। वहाँ से लगातार ये स्टॉक कुछ पैसों पे ट्रेड कर रहा था, लेकिन यहाँ पर अगेन दस रुपये तक ये जाता हुआ हमें देखने के लिए दो हज़ार बीस बाईस में। तो क्या स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करें, तो उससे पहले थोड़ी सी नज़र डालिए कि दो हज़ार पंद्रह से लेके दो हज़ार बाईस तक ये स्टॉक एक डेड जोन में था। ये एक रुपये अभी क्रॉस नहीं कर पा रहा था, लेकिन उसके बावजूद अब स्टॉक ने इतने अच्छे रिटर्न क्यों दिए? तो ये क्वेश्चन सबसे पहले अपने पे पूछिएगा, उसके बाद हम आगे चलते हैं वीडियो के ऊपर। तो कंपनी पुरानी नहीं है, नाइनटीन एटी फाइव से है, काफ़ी ज़्यादा पुरानी है। penny stock की कभी भी फंडामेंटल आपको अच्छे देखने के लिए नहीं मिलेंगे, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बहुत छोटी कंपनी है, सात सौ दो सौ छिहत्तर करोड़ की कंपनी है। तो ऐसे में इसे अगर बात करें कंपनी को मैनिपुलेट करना तो काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। तकरीबन साढ़े पाँच रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू डेढ़ रुपये के पास की है। स्टॉक पीई की बात करें तो दो सौ तीन रुपये। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो फोर परसेंट से भी कम है, फिफ्टीन सिक्सटीन होना चाहिए। Return on equity again sixteen seventeen के पास होना चाहिए, ढाई परसेंट के पास ही ट्रेड कर रहा है। Profit after tax one point thirty six crore. और अगर बात करते हैं कंपनी के क्वार्टर प्रॉफिट के बारे में तो नेगेटिव फिफ्टी परसेंट है। कंपनी ने आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे फिफ्टी परसेंट का तकरीबन तकरीबन लॉस दिखाया हुआ है। रिटर्न ऑन एसेट्स की बात करें तो टू पॉइंट ट्वेंटी फोर काफ़ी ज़्यादा कम है। प्रमोटर होल्डिंग मात्र बीस प्रतिशत है। तो सेल्स ग्रोथ की बात करें तो अगेन फिफ्टी परसेंट कम हुई है। कैश फ्लो कंपनी में नेगेटिव चल रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो नेगेटिव है। कोई भी फॉरेन इन्वेस्टर ने यहाँ पर पैसा नहीं लगाया हुआ। और अगर बात करते हैं हम बुक वैल्यू की तो थ्री पॉइंट सेवेंटी सिक्स है। डेट कंपनी के ऊपर साढ़े सात करोड़ के आसपास है। तो कंपनी के बारे में फंडामेंटल देखें तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, लेकिन फिर भी स्टॉक आपको अच्छे रिटर्न दे रहा है। तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चीज़ें हो जाती हैं, शायद स्टॉक को अगेन पंप किया जा रहा है। यहाँ पर देखिए, कभी भी अगर किसी भी स्टॉक को पंप करते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो होता है वो होता है कहीं ना कहीं ऑपरेटर का। सबसे ज़्यादा लॉस होता है तो वो होता है रिटेल इन्वेस्टर का, आपका और मेरा। तो ऐसे में स्टॉक्स में बड़ा ही सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है, आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपकी हेल्प करें, आपको एक जेन्युइन एडवाइस दें। अभी के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।